आज की इस वीडियो में मैं आपको इंट्राडे की एक ऐसी स्ट्रेटजी बताने वाला हूं जिससे आज आप उन्हीं stocks को खरीदेंगे जिसमें आज FIIs भी बाइंग कर रही है। आपने आज तक इंट्राडे को सिर्फ stocks के नजरिए से देखा है, लेकिन आज मैं आपको दूसरे लेवल में ले जाने वाला हूं, वो लेवल जहां सिर्फ बड़े प्लेयर्स और इंस्टीट्यूशंस बैठे हैं। मैं आज आपको ये एक्सेल शीट देने वाला हूं। इस शीट से आपको यह पता चलेगा कि FIIs ने पिछले पंद्रह दिनों में किन किन सेक्टर्स में इन्वेस्ट किया है। एग्जाम्पल के तौर पे आपको याद होगा कि पिछले पंद्रह दिनों में एक बहुत बड़ा फॉल आया था, लेकिन इतने बड़े फॉल आने के बाद भी ये चार सेक्टर्स पॉजिटिव थे। और इतने बड़े फॉल के बाद भी अगर इन सेक्टर्स में पैसा डाला जा रहा है, इसका मतलब है कि इन सेक्टर्स में आने वाले वक्त में कुछ बड़ा होने वाला है। और हम ये जनरली मान के चलते हैं कि FIIs किसी भी सेक्टर में दस पंद्रह दिन के लिए इन्वेस्ट नहीं करते, वो कम से कम दो तीन महीने के लिए इन्वेस्ट करते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि इससे पहले जो रेलवेज और पीएसयूज में रैली हुई थी, वो रैली छह सात महीनों तक चली थी। ये वीडियो थोड़ा लंबा जरूर हो सकता है, लेकिन अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो आज आप वो सीख कर उठेंगे जो आपको लाखों रुपए के पेड कोर्सेज में भी नहीं सिखाया जाता। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम चलते हैं अपने स्क्रीन पर। देखिए, एक परफेक्ट इंट्राडे ट्रेड के लिए तीन चीज का होना बहुत जरूरी है। सबसे पहला उसमें स्मार्ट मनी, यानी कि बड़े प्लेयर्स का प्रेजेंस होना बहुत जरूरी है। यहां बड़े प्लेयर्स से हमारा मतलब है FIIs, और इनके प्रेजेंस को हम इस FII data से देख सकते हैं। ये डेटा हमें बताता है कि FIIs ने पिछले पंद्रह दिनों में किन सेक्टर्स में इन्वेस्ट किया है। देखिए, ये डेटा हर पंद्रह दिन में अपडेट होता है और इसे अपडेट करने का तरीका मैंने इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से समझाया हुआ है, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और इस वीडियो में हम इस डेटा को अपडेट करने के बजाय इस डेटा को रीड करना सीखेंगे। देखिए, यहां पे आपको कई सारे सेक्टर्स दिख रहे होंगे, जैसे automobile, capital goods, chemicals, construction वगैरह वगैरह, और इनके सामने कुछ डिजिट्स दिख रहे होंगे और साथ में रेड और ग्रीन बार्स दिख रहे होंगे। रेड बार का मतलब है कि इन पंद्रह दिनों में FIIs ने इस सेक्टर से पैसा निकाला है और ग्रीन बार का मतलब है कि इन पंद्रह दिनों में इस सेक्टर्स में पैसा गया है। जैसे आप यहां पे देख सकते हैं कि ऑटोमोबाइल में इन पंद्रह दिनों में सोलह सौ अट्ठाईस करोड़ निकला है। इसके अलावा कैपिटल गुड्स में एक हज़ार नवासी करोड़ निकला है और वहीं एफएमसीजी में 1785 करोड़ इन्वेस्ट हुआ है। और आप एक एक करके इन सारे सेक्टर्स में देख सकते हैं कि FIIs ने किन में इन्वेस्ट किया है और किन सेक्टर से पैसा निकाला है। और इससे बड़ी बात, आप इस पूरे शीट को फ्री में मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाना होगा और वहां पे आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा। वहां पे अगर आप जाके पिन कमेंट पे चेक करेंगे तो आपको ये शीट फ्री में मिल जाएगा। देखिए, इंडिया में 70% ट्रेडर्स ब्रेकआउट ट्रेडर्स हैं। तो आपने देखा होगा कि किसी भी स्टॉक में अगर ब्रेकआउट आता है तो ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक हर जगह ये खबर फैल जाती है कि स्टॉक में ब्रेकआउट आया है। मुझसे कई लोग ये सवाल करते हैं कि मान लीजिए किसी स्टॉक में ब्रेकआउट आता है और वॉल्यूम होने के बावजूद कुछ दिनों के बाद वो ब्रेकआउट फेल कर जाता है। इसका सबसे बड़ा रीजन है कि आपका सेक्टर ट्रेंडिंग में नहीं है।
इसको ऐसे समझिए, अगर आपके स्टॉक में एक ब्रेकआउट आता है तो उस ब्रेकआउट को सस्टेन करने के लिए आपका एक डेढ़ लाख रुपए काफी नहीं है, उसके लिए कम से कम 50-60 करोड़ रुपए चाहिए जो उस मार्केट के बड़े प्लेयर्स के पास है। और वो बड़े प्लेयर्स आपके स्टॉक तो छोड़िए, आपके सेक्टर में ही नहीं है, क्योंकि वो सारे बड़े प्लेयर्स उन सेक्टर्स में घुसे हुए हैं जो सेक्टर अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है। और इसीलिए आप देखते होंगे कि आपके ब्रेकआउट में एंट्री लेने के कुछ दिनों के बाद वो ब्रेकआउट फेल हो जाती है। तो आपका सबसे पहला स्टेप यह है कि आपको उन्हीं सेक्टर्स में ट्रेड करना है जिसमें पिछले 15 दिनों में एफआईआईएस ने अपने इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया है। इन शॉर्ट, जितने भी ग्रीन सेक्टर्स दिख रहे हैं आपको इनके अलावा किसी में ट्रेड नहीं करना। अब आते हैं हम अपने पॉइंट नंबर 2 में। इस स्ट्रेटजी को परफेक्टली एग्जीक्यूट करने के लिए आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का ज्ञान होना जरूरी है। देखिए, अगर आपको चार्ट में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करना नहीं आता तो आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए और वीडियो के एंड तक आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करना सीख जाएंगे। अब हम आते हैं अपने तीसरे और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप पे, द आयरन कैंडल ब्रेकआउट। इसके लिए हम एक स्क्रीनर का यूज करने वाले हैं और अगेन ये स्क्रीनर भी मेरे टेलीग्राम में फ्री में अवेलेबल है। देखिए, यहां हम उन stocks को चुन रहे हैं जिन्होंने आज 15 मिनट चार्ट में एक ब्रेकआउट दिया है। देखिए, आपको यहां पे कई सारे stocks मिल जाएंगे, लेकिन आपको सिर्फ उन्हीं सेक्टर के stocks में ट्रेड करना है जिसमें FIIs ने इन्वेस्ट किया है। देखिए, यहां पे आपको सबसे पहले एक काम करना है, आपको सबसे पहले यहां पे नीचे जाना है और यहां पे आपको एक डाउनलोड सीएसवी का ऑप्शन मिलेगा। इसे क्लिक करने के बाद आपके पास वो सारे stocks खुलकर आ जाएंगे जिन्होंने आज 15 मिनट चार्ट में एक ब्रेकआउट दिया है। देखिए, ये एक्सेल शीट कुछ इस तरह से दिखेगी। सबसे पहले यहाँ पे डेट मिलेगा, उसके बाद stocks का नाम, ये किस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, लार्ज कैप है या मिड कैप है या स्मॉल कैप है, और उसके बाद उनके सेक्टर्स दिखेंगे। तो अगर हम यहाँ पे थोड़ा नीचे जाएं तो हमें एक एफएमसीजी का स्टॉक दिख रहा है सर्वोटेक। तो चलिए हम देखते हैं कि चार्ट में सर्वोटेक कैसा लग रहा है। इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू में जाते हैं और यहाँ पे हम सर्च करते हैं सर्वोटेक। ये देखिए, सर्वोटेक का कितना ब्यूटीफुल चार्ट खुलकर आया है। तो यहाँ पे हम सीखते हैं कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ कैसे करते हैं। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले खुद से एक सवाल करना होगा कि ये एरिया में कौन सा ऐसा पॉइंट था जिसके बाद ये स्टॉक ऊपर नहीं जा पाया, बल्कि उस पॉइंट को टच करने के बाद वो स्टॉक नीचे चला गया। तो यहां पे हमें एक एरिया दिख रहा है जिसके बाद ये स्टॉक ऊपर नहीं जा पाया और यहां से रिवर्स हो गया। तो ये हमारा रेजिस्टेंस एरिया होगा। और इसके बाद आपको अपने से दूसरा सवाल करना है, आपको खुद से दूसरा सवाल करना है कि ये स्टॉक जो नीचे गिरा ये कहां तक गिरा, कौन सा ऐसा एरिया था जिसके बाद ये स्टॉक फर्दर नीचे नहीं गिरा बल्कि यहां से सपोर्ट लेकर ऊपर चला गया। तो हमें ये एक एरिया दिख रहा है, तो ये हमारा सपोर्ट बन गया। तो उम्मीद है आपको अभी समझ आ गया होगा कि रेजिस्टेंस और सपोर्ट ड्रॉ कैसे करते हैं। मैं हर एक चार्ट में थोड़ा-थोड़ा आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताता चलूंगा, इससे आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा।
देखिए, प्रैक्टिकली सपोर्ट और रेजिस्टेंस कोई लाइन नहीं होता, बल्कि एक जोन होता है। उस जोन से वो स्टॉक नीचे गिर जाता है या इस जोन के बाद वो स्टॉक ऊपर उठ जाता है। तो यहाँ पे हमें एक दिख रहा है ये लाइन जिसके बाद भी ये स्टॉक नीचे गिरा है, तो ये भी हमारा एक रेजिस्टेंस जोन कहलाएगा। अब देखिए ये दोनों लाइंस के बीच में एक जोन बन गया है। यहाँ पे अब आपको स्टोरी क्लियर समझ में आएगा। यहाँ पे स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया, उसके बाद ये नीचे आया और यहाँ पर रीटेस्ट करने के बाद ये स्टॉक थोड़ा सा ऊपर गया। देखिए एक बात आपको अपने दिमाग में बिठा लेना है कि सिर्फ एक स्टॉक ब्रेकआउट दे रहा है इसीलिए उसी वक्त बाय नहीं करना, बल्कि आपको वेट करना है कि वो स्टॉक थोड़ा नीचे आएगा और यहाँ पे वो रीटेस्ट करेगा, यानी नीचे आने के बाद वो एक ग्रीन कैंडल बनाएगा जिससे थोड़ा बुलिशनेस समझ में आएगा। इससे ये समझ आएगा कि ये स्टॉक थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ग्रीन कैंडल है ये एक रीटेस्ट जोन कहला रहा है। यहाँ पे स्टॉक नीचे आया और यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बनाकर रीटेस्ट किया, जिसके बाद ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था। इसे मैं और अच्छे से दिखा देता हूं। देखिए इसे मैं थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूं। देखिए ये वो पॉइंट था, आप देख रहे हैं यहाँ पे स्टॉक ब्रेकआउट देने के बाद थोड़ा सा नीचे आया और ये वो पॉइंट था जहाँ पे वो स्टॉक थोड़ा सा बुलिशनेस शो कर रहा था। इसके बाद आपका एंट्री पॉइंट क्या बनेगा? आपका एंट्री पॉइंट इस कैंडल का हाई बनेगा। इस कैंडल के हाई से ऊपर आप एंट्री करेंगे, जैसे इस कैंडल का हाई इतना था 139.79, इसके जस्ट ऊपर आप एंट्री करेंगे और आपका ये ब्रेकआउट का जो जोन है जहाँ पे इसने रिटेस्ट कर किया उसका लो से नीचे आपका स्टॉप लॉस बनेगा। तो आप देख सकते हैं कि आपका स्टॉप लॉस यहाँ एक परसेंट का था, जिसके अगेंस्ट में आपको पाँच से छह परसेंट तक का आपको प्रॉफिट मिल रहा है। तो आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं कि वन is to six का भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो में मिल रहा है। देखिए जनरली पॉसिबल नहीं होता। मैं आपको फिर से बता दूँ कि एक एक्सेप्शनल केस होता है जहाँ पे हमें वन is to six का रिस्क, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल गया, लेकिन बेहतर होता है कि आप ये जो ब्रेकआउट का कैंडल का रेजिस्टेंस है, यानी ये पॉइंट मैं आपको अच्छे से बताता हूं, इस स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया और जिसके बाद ये डाउन आना शुरू हो गया, ये पॉइंट आपका एक रेजिस्टेंस बनता है। ये आपका बेसिकली जो प्रॉफिट बुकिंग जोन होना चाहिए, ये आपका टारगेट जोन होना चाहिए। तो अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपने यहाँ पे एंट्री की, आपका 1.2 या 1.3% का अप्रोक्सीमेटली रिस्क बना और उसके बदले आपको 2% का प्रॉफिट बना। तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे वन is to to का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिला। अब अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे आए तो हमें एक एफएमसीजी का स्टॉक दिख रहा है स्पेंसर्स। तो चलिए हम देखते हैं कि स्पेंसर चार्ट में कैसा लग रहा है।
देखिए कितना परफेक्ट चार्ट बना है। और इस चार्ट से हमें एक चीज और पता चलता है कि मान लीजिए आपने स्टॉक आज लिया है, लेकिन उस स्टॉक की कहानी आज से शुरू नहीं हुई है। हो सकता है कि उस स्टॉक की कहानी एक दो दिन पहले से शुरू हुई हो। एग्जाम्पल के तौर पे यहां पे स्टॉक ने रेजिस्टेंस शो किया, यहां पे रेजिस्टेंस शो किया और स्टॉक ने 26 तारीख को यानी कल उस स्टॉक में ब्रेकआउट आया और उसके बाद वो रीटेस्ट करने के लिए आया और यहां पे 27 तारीख को आपको स्टॉक एक रीटेस्ट लेवल में ही मिल गया था, यानी कि आपको मार्केट खुलते ही वो स्टॉक एक रीटेस्ट लेवल में मिल गया था। तो ये आपके लिए बहुत ही परफेक्ट बाय बन गया। देखिए यहां पे आपको एक रेजिस्टेंस मिला, ठीक है, और एक रेजिस्टेंस यहां भी है। तो इन दोनों रेजिस्टेंस को कंसिडर करके हम एक जोन बनाते हैं। तो यहां पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया और ये रीटेस्ट करने के लिए नीचे आया और यहां पे ये जो ग्रीन कैंडल है ये काफी बुलिश कैंडल बन के हमें सामने आया। तो यहां पे हमें समझ आता है कि ये स्टॉक थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो इस कैंडल का हाई से ऊपर हमारा एंट्री पॉइंट रहेगा। ये देख सकते हैं इस कैंडल का हाई है यहाँ पे 101.76 का, 101.76 का हाई है। तो इसके जस्ट ऊपर हमारा एंट्री पॉइंट रहेगा और इसके नीचे यानी कि लगभग 100.13 के आसपास हमारा एसएल रहेगा। तो ये 1.8 या 2% के एसएल के बदले हमें यहाँ पे 10% तक का प्रॉफिट मिल सकता था। आप देख सकते हैं वन is to five का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। अगेन मैं कहूं ये एक्सेप्शन हो सकता है। हमें लगातार दो बार ऐसा एक्सेप्शनल रिस्क रिवॉर्ड रेशियो वाला स्टॉक मिल गया, इसका मतलब ये नहीं है कि हमें हमेशा ही ऐसे stocks मिलेंगे। इंट्राडे में 1.2 से लेकर 1.3 रिस्क रिवॉर्ड रेशियो एक बहुत ही अच्छा रेशियो माना जाता है। अगर हम अपने पुराने रूल को ही फॉलो करें कि स्टॉक ने ब्रेकआउट के बाद कितने का हाई बनाया था, तो ये हमारा एक प्रॉफिट बुकिंग जोन हो जाएगा, यानी हमारा ये टारगेट हो जाएगा। आप यहां पे देख सकते हैं स्टॉक ने इसे फॉलो भी किया है। इस जोन में आने के बाद ये थोड़ा कंसोलिडेट भी किया है। इसका मतलब है कि ये आपका प्रॉफिट बुकिंग जोन बन जाएगा। तो अगर मान लीजिए आप इसके हाई के ऊपर एंट्री लेते हैं, आपका एसएल हो गया लगभग 2% का, यहां पे आप आराम से 5% तक का प्रॉफिट कमा सकते थे, यानी one is to two point five के अराउंड का आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बना, जो कि अगेन बहुत अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है। तो अब हम चलते हैं किसी दूसरे सेक्टर पे। एग्जाम्पल के तौर पे, अ, टेलीकॉम को लेते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि टेलीकॉम का ये कौन सा स्टॉक है। यहाँ पे, अ, यहाँ पे नेल्को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेल्को जो टेलीकॉम का स्टॉक है। तो चलिए हम देखते हैं कि नेल्को का चार्ट कैसा लग रहा है। ये नेल्को के 15 मिनट का चार्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्रेकआउट देने के बाद ये स्टॉक ने कितना बेहतरीन तरीके से अप मूव दिखाया है। अगर हम यहाँ पे रेजिस्टेंस ड्रॉ करें तो एक रेजिस्टेंस एरिया ये है, इसके अलावा एक ये रेजिस्टेंस एरिया है।
ये देखिए, एक ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने रिटेस्ट के दौरान इतना बड़ा अपमूव दिखा दिया। आप देख सकते हैं एक ही कैंडल में 4.73% का अपमूव आया है। असल में देखा जाए तो आपको एंट्री का मौका ही नहीं मिला। यही तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि देखिए ऐसा भी हो सकता है कि ब्रेकआउट के बाद एक छोटा सा फॉल कैंडल या फिर रेड कैंडल बने और उसके बाद अगला एक बहुत ही बड़ा सा ग्रीन कैंडल बन जाए। अगर इतना बड़ा अपमूव एक ही कैंडल में आ गया, इसका मतलब है कि स्टॉक में फर्दर अपमूव आने के चांसेस बहुत ही कम है। तो वहां पे आपको एंट्री करने की सोचनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि एक बात याद रखिए, loss of opportunity is always better than loss of capital. देखिए एक बार यहां पे अपॉर्चुनिटी चला गया, कोई बात नहीं, अब कल फिर मार्केट खुलेगा, कल ट्राई करेंगे। लेकिन आज अगर आपने यहां पे एंट्री ले ली और कल अगर एक फॉल आ गया और आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, और काफी केस में लोग तो स्टॉप लॉस भी नहीं रखते, अगर आपका कैपिटल ही ऑफ हो गया तो क्या आप आगे कभी हिम्मत करेंगे ट्रेडिंग करने की? इसीलिए मैं बता रहा हूं कि अगर एक ही वक्त में बहुत बड़ा अपमूव आ गया, यानी कि ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट के ही दौरान बड़ा अपमूव आ गया, वैसे stocks को आपको छोड़ देना है, एंट्री नहीं लेना। यहां पे मैं किसी तरीके से, अ, रेजिस्टेंस वगैरह बना के आपको दिखा सकता था, रेजिस्टेंस को थोड़ा सा इधर कर देता और मैं आपको दिखा सकता था, देखिए यहाँ पे हाँ स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट हुआ, इसको मैं रिटेस्ट कह के कह सकता था कि आप यहाँ पे एंट्री लेते इतना बड़ा अपमूव आ जाता। ये सब बेकार चीज है, प्रैक्टिकल रहिए, प्रैक्टिकल सोचिए। यहाँ पे आपका अपॉर्चुनिटी चला गया है, क्योंकि एक्चुअल रेजिस्टेंस किसी भी सेम इंसान, थोड़ा भी इंसान के अंदर दिमाग हो तो वो यहीं पे रेजिस्टेंस बनाएगा। और यहाँ पे देखिए इतने बड़े कैंडल के बाद आपका अपॉर्चुनिटी मिस हो गया, कोई बात नहीं। तो अब हम किसी दूसरे स्टॉक का एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप थोड़े से नीचे जाएं तो टेलीकॉम सेक्टर का मुझे यहाँ, यहाँ पे एक स्टॉक दिख रहा है, तेजस नेटवर्क। चलिए हम देखते हैं चार्ट में तेजस नेटवर्क कैसा दिखता है। ये देखिए, ये है तेजस नेटवर्क के 15 मिनट का चार्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक ने कितने ब्यूटीफुली डबल बॉटम बनाने के बाद इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया है और इस रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे रीटेस्ट करने के लिए थोड़ी देर रुका था। अगर मैं इसमें रेजिस्टेंस ड्रॉ करूं तो ये एक रेजिस्टेंस लाइन है। यहाँ पे ब्रेकआउट देने के बाद ये स्टॉक रीटेस्ट करने के लिए नीचे आया, थोड़ी देर के लिए कंसोलिडेट किया और उसके बाद बूम। अगर आपने यहाँ पे एंट्री ली होती, ये किसी भी कॉमन सेंस लगाने वाले इंसान को पता है कि यहाँ पे कंसोलिडेशन के वक्त में एक एंट्री बनता है, तो यहाँ पे अगर आपने एंट्री ली होती तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका लगभग एक परसेंट का स्टॉप लॉस आता और उसके बदले आपको दो से ढाई परसेंट का प्रॉफिट हो सकता था। तो यहाँ पे one is to two point five का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बनता, जो कि अगेन एक बहुत ही अच्छा रेशियो है।
अब यहाँ पे कई लोग ये सवाल कर सकते हैं कि इस लाइन में भी तो एक रेजिस्टेंस था, आपने यहाँ पे एंट्री कैसे ले ली? देखिए बात को समझिए, इस स्टॉक ने एक रेगुलर ब्रेकआउट नहीं दिया बल्कि एक डबल बॉटम ब्रेकआउट दिया है। रेगुलर ब्रेकआउट के बजाय double bottom breakout comparatively stronger माना जाता है। अगर आप ट्रेडिंग के बुक्स में पढ़े, अगर आप इस चीज को बैक टेस्ट करें कि रेगुलर ब्रेकआउट के बजाय अगर एक स्टॉक डबल बॉटम बनाकर ब्रेकआउट दे रहा है तो वो ब्रेकआउट एक कंपैरेटिवली बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट माना जाता है। अब हम एक आखिरी सेक्टर देखते हैं और वो है हेल्थ केयर को देख लेते हैं, क्योंकि हमने एफएमसीजी देख लिया, टेलीकॉम देख लिया, हम हेल्थ केयर देख लेते हैं। अगर हम इस एक्सेल फाइल को फिर से खोलें और यहाँ पे अगर हम थोड़ा नीचे जाते हैं तो हमें हेल्थ केयर सेक्टर या फार्मा का, हाँ ये दिख सकता है, लॉरस लैब। चलिए देखते हैं लॉरस लैब चार्ट में कैसा लगता है। ये देखिए, ये है लॉरस लैब्स के 15 मिनट का चार्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक ब्रेकआउट देने के बाद नीचे आई है और यहाँ पे ये रीटेस्ट कर रही है। इस स्टॉक को चूज करने का मेरा मकसद यह है कि मैं आपको बता सकूं कि स्टॉक रीटेस्ट करते वक्त दिखती कैसी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्रेकआउट देने के बाद स्टॉक नीचे आई और इस एरिया में कंसोलिडेट कर रही है। देखिए, अगर एक स्टॉक ब्रेकआउट देने के बाद रीटेस्ट वाले एरिया में कंसोलिडेट करती है तो वो वहां पे स्ट्रेंथ गेन कर रही होती है। देखिए, मैं आपको अगर रेजिस्टेंस बनाकर दिखाऊं तो ये एक रेजिस्टेंस है और इसके अलावा ये एक रेजिस्टेंस है। तो इस रेजिस्टेंस जोन में यहाँ पे स्टॉक कंसोलिडेट कर रही है और अब इसके चांसेस बहुत ज्यादा हैं कि कंसोलिडेशन के बाद ये स्टॉक एक अप मूव दिखा सके। तो अगर मुझे यहाँ पे एंट्री करना है तो मैं इस लेवल में एंट्री करूंगा और यहां से मेरा स्टॉप लॉस रहेगा 0.5 का और यहां पे मेरा टारगेट रहेगा लगभग 1% का। तो आप देख सकते हैं यहां पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 का बन के आया है। आप देखिए stocks काफी बड़े हैं तो यहाँ पे मूव्स बहुत ही कम होते हैं, तो यहाँ पे आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि 2% के स्टॉप लॉस के साथ 10% का टारगेट आ जाए। इस तरह की चीजें लार्ज कैप stocks में होनी बहुत मुश्किल होती है। तो अगर आप लार्ज कैप को देखेंगे तो वो जनरली एक डेढ़ परसेंट का ही मूव देते हैं। आधा परसेंट मूव तो ब्रेकआउट में चला गया, उसके बाद 1% का आपका टारगेट हुआ, आधा परसेंट का स्टॉप लॉस हो गया। इस तरीके से आप इस स्ट्रैटेजी का यूज कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको किस तरह के stocks में ट्रेड बिल्कुल नहीं करना है। आपको यहां पे नायका के स्टॉक दिख रहा है, चलिए हम इसे चार्ट में देखते हैं। ये देखिए, ये है नायका के 15 मिनट का चार्ट। आप यहां पे एक गैप अप ओपनिंग देख रहे हैं। देखिए, किसी भी स्टॉक में अगर गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग आता है तो उस स्टॉक में इंट्राडे ट्रेड वैसे ही नहीं करना चाहिए। मैं फिर से बता दूं कि अगर किसी स्टॉक में गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग हो रहा है तो उस स्टॉक में इंट्राडे ट्रेड कभी नहीं करना चाहिए। ये भले ही 23 अगस्त का केस है, लेकिन आपको बताने के लिए मैंने इसे यूज किया है।
और दूसरी चीज, कभी भी मार्जिन लेकर Intraday Trading मत करना। मैं आपको फिर से बता दूं कि कभी भी मार्जिन लेकर इंट्राडे नहीं किया जाता। देखिए, आप में से 90% लोग अभी लॉस में ही हैं, तो अब जब आप पहले ही लॉस में हैं, आपको पहले ही पता है कि मेरा 90% चांस है लॉस करने का, तो मैं इतने ही पैसे से लॉस करूं जितना मेरे पास है, इस पैसे से मैं सीख लूं। लेकिन इसके बजाय आप ये करते हैं कि आप 4-5 गुना मार्जिन ले लेते हैं और उससे लॉस कर देते हैं ताकि आपका लॉस भी बढ़ जाए। यह कहां की बुद्धिमानी है? आपका सबसे पहला काम होना चाहिए एक सेटअप फिक्स करना। एक स्ट्रैटेजी ऐसी बनाओ, चाहो तो आप इस स्ट्रैटेजी को ही कॉपी कर लो और आप ये समझ लो, आप ठान लो कि आने वाले 15 से 20 ट्रेडिंग्स में मैं इसी स्ट्रैटेजी को फॉलो करूंगा और फिर मैं देखूंगा कि स्ट्रैटेजी की कितनी एक्यूरेसी है। क्योंकि मैं जब पहले Intraday Trading करता था तो मैं इसी स्ट्रैटेजी को फॉलो करता था और मैं दावे से कह सकता हूं कि मैं 82% टाइम सही होता था। अगर मान लो मैंने एक साल में 100 stocks लिए, एग्जाम्पल के तौर पे एक साल में 100 stocks लिए, तो मैं 82 टाइम्स प्रॉफिटेबल रहता था, सिर्फ इसी वजह से क्योंकि मेरे पास उन लोगों का डेटा था जो बड़े प्लेयर्स हैं, जो FIIs हैं, तो उससे मुझे बाकी सारे ट्रेडर्स के ऊपर में एक एज मिलता था। क्योंकि देखिए, stockmarket एक समुंदर है और समुंदर के एक तरफ सारे बड़े प्लेयर्स जो पैसा कमा रहे हैं और समुंदर के दूसरे तरफ सारे रिटेल ट्रेडर्स जिनको ऑपरेटर्स एक चारा दे रहे हैं। वो चारा क्या है? ब्रेकआउट। और सारे रिटेल ट्रेडर्स कूद जाते हैं कि हाँ आज इस स्टॉक में ब्रेकआउट आया, चलो हम बाय करते हैं। जबकि आप ये नहीं देखते हैं कि आप जिस स्टॉक, आई मीन जिस सेक्टर के stocks को बाय कर रहे हैं वो सेक्टर तो ट्रेंडिंग में है ही नहीं, उल्टा उस सेक्टर में बढ़ चढ़ के सेलिंग हो रही है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मान लीजिए अभी एक डिफेंस स्टॉक में ब्रेकआउट आया, तो मुझे पता है कि कई ऐसे लोग होंगे जो लेने में थोड़े रिलक्टेंट होंगे। तो अगर एक ब्रेकआउट आ भी जाए तो आपको पता है कि ये सेक्टर ही ट्रेंडिंग में नहीं है, तो इसी चीज को आप उल्टा अप्लाई क्यों नहीं करते? आप उन्हीं सेक्टर्स में क्यों नहीं ट्रेड करते जो ट्रेंडिंग में है? आप उन सेक्टर्स में क्यों नहीं ट्रेड करते जिसमें FIIs इन्वेस्ट कर रही है? क्योंकि असल पैसा उन्हीं 2-3 सेक्टर्स में है। और हो सकता है आज जो सेक्टर जैसे आईटी, फार्मा, केमिकल्स या फिर आप टेलीकॉम को ले लो, इस तरह के सेक्टर्स जो आज ट्रेंड कर रहे हैं, हो सकता है कुछ दिनों के बाद वो ट्रेंड ना करे, हो सकता है उनमें FIIs प्रॉफिट बुकिंग शुरू कर दे, लेकिन फिर भी 2-3 सेक्टर्स ऐसे आएंगे जो ट्रेंडिंग करना शुरू करेंगे। आपको वापस से उन सेक्टर्स में शिफ्ट करना है और इसी को हम कहते हैं सेक्टर रोटेशन। माइंड यू, जिसने सेक्टर रोटेशन सीख लिया उसे stockmarket से पैसा कमाने से कोई नहीं रोक सकता। अगर आपको स्विंग ट्रेडिंग की एक ऐसी ही धमाकेदार स्ट्रेटजी चाहिए तो सजेशन में आ रहे इस वीडियो पे क्लिक कीजिए।